नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हो आप सब? मैं Sagar Maurya Rishi PCS classes में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आशा है सकुशल होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी में पूरे जोश के साथ लगे होंगे। तो मैं बढ़ता हूँ अपनी क्लास में। आज का हमारे क्लास का मेन टॉपिक है भारत की महत्व सभी महत्वपूर्ण घाटियाँ, इम्पोर्टेंट valley of India. वे घाटियाँ जो अक्सर एग्जाम में आपके पूछी जाती हैं या आने वाले भविष्य में पूछे जाने की प्रबल संभावनाएं हैं। तो वो कुछ चुनिंदा घाटियाँ जो अक्सर एग्जाम में आती हैं। तो आज का हमारा मेन टॉपिक ही है घाटियों के बारे में। तो हम बढ़ते हैं अपनी क्लास में। हम उत्तर से चलेंगे क्योंकि अधिकांश घाटियाँ हिमालय हिमालय प्रदेश के अंतर्गत ही आती हैं। कुछ घाटियाँ हैं जो हिमालय से हटकर दक्षिण भारत में अवस्थित हैं। तो हम उत्तर से चलेंगे, उत्तर से होते हुए दक्षिण दक्षिण भारत और उत्तर पूर्वी भारत में सैर करते हुए चलेंगे। तो पहले हम देखते हैं लद्दाख। ये रहा लद्दाख का मैप। लद्दाख लद्दाख में पहली घाटी जो है वो है श्योक घाटी। श्योक घाटी श्योक नदी जो सिंधु की सहायक नदी है, ये रही श्योक नदी। इसका ये जो प्रवाहित होती है इस डायरेक्शन में, ये श्योक घाटी, श्योक नदी जो सिंधु की सहायक नदी है, ये लद्दाख और काराकोरम रेंज, ये लद्दाख रेंज है और ये रही काराकोरम रेंज, इसके बीच स्थित है श्योक घाटी। ये लद्दाख लद्दाख में जास्कर श्रेणी, sorry Ladakh and Karakoram range range के मध्य अवस्थित है और श्योक नदी के नाम पर ही श्योक घाटी का नाम रखा गया। यहीं पे बात कर लेते हैं श्योक नदी। श्योक नदी का उद्गम केंद्र की बात करें, अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है, ये रीमो हिमानी, रियो हिमानी से निकलती है निकलती है। नेक्स्ट बात करते हैं नुब्रा घाटी। नुब्रा घाटी श्योक की सहायक नदी है। ये रही नुब्रा नदी। नुब्रा नदी के नाम पर ही नुब्रा घाटी का नाम रखा गया। ये रहा नुब्रा घाटी, नुब्रा घाटी। और ये Ladakh range and Karakoram range श्रेणी के मध्य अवस्थित है। और यहीं पे बात करें जो नुब्रा नदी है ये सियाचिन ग्लेशियर से निकलती है, सियाचिन ग्लेशियर से निकलती है। ओके, और अगला बात करते हैं अगली मरखा घाटी, मरखा नेक्स्ट है मरखा, मरखा घाटी। ये जास्कर, ये जास्कर नदी होगी, जास्कर की सहायक नदी है। ये है मरखा नदी जो जास्कर नदी की सहायक नदी है और जास्कर सिंधु की सहायक नदी है। और इसकी, इस नदी के द्वारा ही इस घाटी का विकास किया गया। ये मरखा घाटी, मरखा घाटी की बात करें ये जास्कर श्रेणी, जास्कर श्रेणी और लद्दाख के मध्य स्थित है। और अब पहले एक सीक्वेंस में देखिए, पहला देखिए ये रहा नुब्रा वैली, ये नुब्रा वैली, स्वाग घाटी और ये रही मरखा घाटी, मरखा घाटी ये क्षेत्र मरखा घाटी का क्षेत्र। और मरखा घाटी की मरखा, मरखा जो नदी है जिसके नाम पर मरखा घाटी का नाम रखा गया, ये हेमिस नेशनल पार्क से होके बहती है, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, उद्यान से होके बहती है। और हेमिस राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। ओके, तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट है सुरु घाटी। सुरु घाटी, सुरु घाटी लद्दाख के कारगिल जिले में अवस्थित है, इस क्षेत्र में सुरु घाटी। सुरु घाटी का विकास जो है ये सुरु नदी के नाम पर रखा गया या सुरु नदी नदी के द्वारा इसका विकास किया गया। और सुरु नदी सिंधु की सहायक नदी है, सिंधु की सहायक नदी है।
ओके, अब नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है गालवान घाटी। गालवान घाटी, गालवान घाटी गालवान नदी के द्वारा विकसित की गई। गालवान नदी ये रही, ये श्योक नदी की सहायक नदी है। गालवान नदी ये श्योक की सहायक नदी है। ओके, ये इसी क्षेत्र ये गाल गलवान घाटी कहा जाता है। और यहीं की बात करें, यहीं पे 15 जून 2020 को भारत और चाइना के बीच एक खूनी झड़प हुई थी। और गलवान नदी की बात करें, ये अक्साई चीन से निकलती है, निकलती है। ओके, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे। ये रहे लद्दाख के। अब हम बढ़ते हैं जम्मू कश्मीर, कश्मीर घाटी। ये रहा जम्मू एंड कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश का मैप। कश्मीर घाटी घाटी ये महान हिमालय और लघु हिमालय, महान हिमालय एंड लघु हिमालय, लघु हिमालय में पीर पंजाल श्रेणी, श्रेणी के मध्य स्थित है। और यह पहले एक बृहद झील थी। ये घाटी जो है एक पहले ये एक झील थी जो क्रमशः मलबों के जमाव के कारण या निक्षेपण के कारण एक मैदान में परिवर्तित हुई। और यहाँ झेलम नदी इस घाटी की प्रमुख नदी है। झेलम नदी इस घाटी की प्रमुख नदी है। ओके, और यहाँ पे उलर झील में जैन उल लक नामक एक कृत्रिम द्वीप यहीं पे स्थित है, उलर झील, उलर झील। और यही उलर झील में ही जैन उल लक ये कृत्रिम द्वीप है, कृत्रिम द्वीप है। ओके, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अब बढ़ते हैं हम हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश, ये रहा हिमाचल प्रदेश का मैप। हिमाचल प्रदेश में पहली है कुल्लू घाटी। कुल्लू घाटी ये रहा कुल्लू जिला, हिमाचल प्रदेश का कुल्लू जिला। यहीं भी कुल्लू घाटी का विकास हुआ, कुल्लू घाटी। और ये इसकी बात करें, ये पीर पंजाल श्रेणी, पीर पंजाल एंड धौला श्रेणी के मध्य स्थित है। ओके, ये कुल्लू घाटी। और यहाँ पे बात करें नदी, नदी ब्यास नदी, ये ब्यास नदी और पार्वती नदी, ब्यास नदी एंड पार्वती नदी, दो नदियाँ प्रवाहित होती हैं। और मनाली कुल्लू घाटी में ही स्थित है। मनाली शहर जो रंग बिरंगे फूलों के लिए फेमस है, रंग बिरंगे फूलों के लिए फेमस है। और यहाँ के कुल्लू घाटी के जो सेब हैं, सेब के बागान और ऊंचे देवदार, सेब के बागान एंड देवदार के लिए फेमस है। तो आगे बढ़ते हैं, अगली है घाटी हमारी, अगली घाटी है पार्वती घाटी। नेक्स्ट पार्वती, पार्वती घाटी। पार्वती घाटी की बात करें, ये ब्यास की सहायक नदी पार्वती नदी नदी के द्वारा विकसित की गई। और यहाँ की बात करें, इस घाटी में मणिकर्ण नामक झरना, झरना फेमस है। ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कांगड़ा घाटी। कांगड़ा, ये रही कांगड़ा घाटी। कांगड़ा घाटी ये धौलाधर और शिवालिक श्रेणी के मध्य स्थित है। धौलाधर एंड शिवालिक श्रेणी के मध्य स्थित है। ओके, यहाँ की ब्यास नदी, यहाँ जो प्रवाहित होती है ब्यास नदी, ये रही ब्यास नदी। ब्यास नदी कांगड़ा घाटी की प्रमुख नदी है और यहीं पे पोंग जलाशय का निर्माण किया गया। ये रहा महाराणा प्रताप जलाशय, जो ब्यास नदी पर बांध बनाकर निर्माण हुआ और इसी को पोंग जलाशय कहते हैं। जलाशय। नेक्स्ट बात करें चंबा घाटी, ये रहा चंबा घाटी। ये पीर पंजाल एंड धौलाधर श्रेणी के मध्य स्थित है और धौलाधर धौलाधर चंबा घाटी और कांगड़ा के बीच एक डिवाइडेशन का काम करता है। कांगड़ा घाटी के मध्य डिवाइडेशन का काम करता है धौलाधर श्रेणी। और नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट है लाहौल एंड स्पीति। लाहौल एंड स्पीति, लाहौल एंड स्पीति जो है ये पीर पंजाल और जास्कर श्रेणी के मध्य स्थित है। पीर पंजाल एंड जास्कर श्रेणी श्रेणी के मध्य स्थित है। और यहाँ की बात करें, ये शीत मरुभूमि, इसको जो है शीत मरुभूमि भी कहते हैं। और एक दूसरा फैक्ट, रिवर राफ्टिंग के लिए फेमस है। रिवर राफ्टिंग राफ्टिंग के लिए फेमस है। और कुल्लू घाटी पीर पंजाल श्रेणी जो है लाहौल स्पीति को, पीर पंजाल श्रेणी लाहौल स्पीति को ये कुल्लू घाटी से अलग करता है, लाहौल स्पीति को।
कुल्लू घाटी से अलग करता है। और पीर पंजाल श्रेणी पर ही रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा जो लाहौल एंड स्पीति को कुल्लू घाटी से जोड़ने का काम करता है, ये जोड़ने का काम करता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं किन्नौर घाटी। किन्नौर घाटी, किन्नौर घाटी ये धौलाधर और महान धौलाधर श्रेणी एंड महान हिमालय, हिमालय के मध्य स्थित है और सतलज नदी प्रवाहित होती है। सतलज नदी किन्नौर घाटी से होके बहती है और यहाँ के सेब पूरे भारत में फेमस हैं। किन्नौर घाटी के सेबों के लिए फेमस है, प्रसिद्ध है। नेक्स्ट बढ़ते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड में स्थित कुछ महत्वपूर्ण घाटियाँ, जिसमें से एक है फूलों की घाटी और दूसरी दून घाटी और तीसरी है नेलांग घाटी। ये रहा उत्तराखंड का मैप। इस पे देखते हैं, पहला है, पहले देखते हैं फूलों की घाटी। फूलों की घाटी ये जास्कर श्रेणी एंड महान हिमालय के मध्य स्थित है। और इसकी बात करें, ये गढ़वाल जिला, गढ़वाल क्षेत्र का चमोली जिला, उत्तराखंड का चमोली जिला, चमोली जिला जिला में स्थित है। और फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान भी यहीं पे स्थित है। और इस घाटी के जो पूर्व में जाएंगे तो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, ये रहा नंदा देवी, ये फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, ये नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान और नंदा देवी जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत ये दोनों क्षेत्र, फूलों की घाटी और साथ ही साथ नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों नंदा देवी जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं और ये यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में भी शामिल हैं। और यहीं पे बात करें इंपॉर्टेंट नदियाँ जो यहाँ से प्रवाहित होती हैं, पहली नदी जो धौली गंगा और जो पूरब में, पूर्वी भाग में, पूर्वी भाग से धौली गंगा और अलकनंदा, पश्चिमी छोर से अलकनंदा बहती है। और पुष्पावती नदी फूलों की घाटी के बीच से हो, होते हुए घाट गुजरती है। पुष्पावती नदी मध्य से गुजरती है, मध्य से प्रवाहित होती है। नेक्स्ट है दून घाटी। ये रही दून घाटी, उत्तराखंड का दून घाटी।
दून घाटी, दून घाटी ये शिवालिक और लघु हिमालय के मध्य, शिवालिक एंड लघु हिमालय, हिमालय के मध्य स्थित है। नेक्स्ट बढ़ते हैं नेलांग घाटी। नेलांग घाटी, नेलांग घाटी गंगोत्री नेशनल पार्क, ये रहा गंगोत्री नेशनल पार्क, यहीं पे नेलांग घाटी, नेलांग घाटी स्थित है। ये उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में आता है, उत्तरकाशी जिला। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की एक घाटी है नेवरा घाटी, जो पश्चिम बंगाल के एक सिंगल घाटी नेवरा घाटी। नेवरा घाटी ये रहा नेवरा वैली नेशनल पार्क, यहीं पे नेवरा घाटी स्थित है। और इसकी बात करें, ये उत्तरी बंगाल का जो कालिम्पोंग जिला है वहाँ पे अवस्थित है। और इसकी सीमा की बात करें, इसकी सीमा उत्तर में सिक्किम से और पूर्व में भूटान से लगती है, भूटान और सिक्किम से लगती है। और 1986 में इसे नेशनल पार्क घोषित किया गया। यही भी बात कर लें सिक्किम की, सिक्किम सिक्किम की एक महत्वपूर्ण घाटी युमथांग घाटी, युमथांग घाटी, युमथांग घाटी ये रहा। और ये उत्तरी सिक्किम में महान हिमालय, महान हिमालय में स्थित है। और सिक्किम का फूलों की घाटी, सिक्किम का फूलों की घाटी अभ्यारण्य भी कहा जाता है इसको। और नेक्स्ट बढ़ते हैं नागालैंड। नागालैंड की जुको, जुको घाटी, ये जुको घाटी, जुको घाटी जून और सितंबर माह के मंथ में यहाँ जंगली फूलों से जंगली फूलों के लिए फेमस है, जो जून और सितंबर माह में खिलते हैं और पूरी घाटी को ये ढक लेते हैं। और यहीं पे बात करें, एक लास्ट है केरल। केरल की साइलेंट वैली, केरल में साइलेंट वैली, ये रहे साइलेंट वैली, ये नीलगिरी पहाड़ी में अवस्थित है, नीलगिरी पहाड़ी में स्थित है। तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण घाटियाँ जो भारत में स्थित है। तो मैं आशा करता हूँ ये क्लास आपको बेहतर ढंग से समझ आए आएगी। तो प्लीज़ हमारे Rishi PCS Classes को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। इसी के साथ मैं क्लास खत्म करने की इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार।